नमस्कार, acharya salil चैनल में आप लोग का स्वागत है। फिर एक बार अपने एक फॉलोअर की रिक्वेस्ट पे, और वो जानना चाहते हैं कि दिल्ली का उन्होंने मेरा वीडियो देखा होगा और दिल्ली के बारे में मैंने बहुत ख़राब प्रेडिक्शंस करी है अगले दस वर्षों को लेके, और उन्होंने मुझसे ये जानना चाहा है कि अभी मोदी जी दिल्ली में काफ़ी कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, मेट्रो बन रही है और आगे चल के नया एक एयरपोर्ट आने जा रहा है जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट होगा। तो वो जानना चाहते हैं कि यदि इतना ख़राब फ्यूचर है दिल्ली का तो इससे कैसे बचा जा सकता है। पिछले वीडियो में जब मैंने दिल्ली के बारे में चर्चा की थी तो उसमें दरअसल जो पैरामीटर्स थे वो भारत की कुंडली और भारत की कुंडली के साथ साथ में जो अभी विश्व का जो इस समय एनवायरनमेंट है, जो पूरे वर्ल्ड में जो इस समय अस्थिरता है और जो world war three की तैयारियां चल रही हैं, हर कंट्री अपने हिसाब से लगा हुआ है। और मेरे फॉलोअर्स अक्सर पूछते हैं वर्ल्ड वॉर सीरीज़ के अगले वीडियो दीजिए, अगले वीडियोस देखिए। दिल्ली जिसके लिए मैंने बोला है कि बहुत ख़राब है, तो आप देखिए दिल्ली में जो लोग दिल्ली में रहते हैं, मैंने उनसे अक्सर पूछा है कि दिल्ली में कितनी पॉपुलेशन है। पिछले वीडियो में मैंने जो पॉपुलेशन बताई थी, दिल्ली की पॉपुलेशन उससे कहीं ज़्यादा है और कितना वेस्ट डिस्चार्ज होता है वो आप लोग कैलकुलेट कीजिए, कितना पानी ख़राब है यहाँ पे और पॉपुलेशन का लोड बहुत ज़्यादा है। सवाल उठता है कि मेरे फॉलोअर्स जानना चाहते हैं क्या दिल्ली को हम बचा सकते हैं। बिल्कुल कोशिश करना चाहिए और कोशिश से करने पे कामयाबी मिलते हैं। कहते हैं ना कि कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। क्या सरकार दिल्ली की रक्षा कर पाएगी? मेरे हिसाब से नहीं कर पाएगी। कौन करेगा? जनता को करना पड़ेगा, जनता को उठना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? लग्न में राहु बैठा हुआ है और राहु बहुत ही, मेरा हमेशा बोला है कि उसको समझना बहुत मुश्किल होता है। हम यहाँ पे राहु को कैसे पॉजिटिव बनाएं उसके बारे में चर्चा करेंगे। मैंने हमेशा निगेटिव चर्चा की है, आप यहाँ पॉजिटिव करें। लग्न में राहु बैठा हुआ है और राहु का जो मकान मालिक है मतलब शुक्र, शुक्र तीसरे घर में बैठा हुआ है। इसका मतलब ये हुआ पांच ग्रहों के साथ बैठा हुआ है। तो ये शुक्र कहता है कि भाई जो दिल्ली में रहने वाले लोग हैं, सरकार को आप हटा दीजिए अभी, जनता पब्लिक, उनको एक होना पड़ेगा और एक होने के बाद आपको इस शहर को बचाने की मुहिम शुरू करनी। दिल्ली वालों का फर्ज ये है कि दिल्ली को कैसे वो साफ रखें। हम एस्ट्रोलॉजिकली बता सकते हैं कि ख़ासतौर से जब आपकी अभी इस समय चंद्रमा की महादशा चल रही है, चंद्रमा की महादशा में जब शुक्र का अंतर आएगा दो हज़ार तेईस। यहाँ पे यदि हम चाहें तो दिल्ली को बचा सकते हैं। कैसे बचा सकते हैं उसके लिए मैं फिर पीछे जाऊंगा। राजीव गांधी प्राइम मिनिस्टर थे, उस समय एक बात चली थी कि कैसे डिसेंट्रलाइज किया जाए दिल्ली को, आबादी का प्रेशर कम किया जाए, और उसके लिए लैंड एक्विजिशन किया गया था। और ये किया गया था ख़ासतौर से वो एरिया बुंदेलखंड का जो पिछड़ा पड़ा हुआ है, ख़ासतौर से झांसी ग्वालियर के बीच में जो बीहड़ था, वहाँ पे एक नई राजधानी की प्लानिंग हुई थी। मैंने पिछले वीडियो में ये बोला था कि जब दिल्ली तहस नहस हो जाएगी तो नई राजधानी पूर्व दिशा में जाएगी। वो अपनी जगह मेरी बात सही है, लेकिन अभी मैं दिल्ली की बात कर रहा हूँ कि हम दिल्ली को कैसे बचाएं। हमको यहाँ की आबादी का प्रेशर कम करना पड़ेगा, और आबादी का प्रेशर कम कब होगा? जब यहाँ के लोगों को बाहर रोजगार मिले। खासतौर से दिल्ली में करीबन डेढ़ करोड़ लोग ऐसे हैं जो बिहार, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश से आके यहाँ पे काम करते हैं, और उनको आप देखेंगे कि वो लोग कैसे रहते हैं तो आप देख नहीं पाएंगे कि एक एक टॉयलेट के लिए सौ सौ लोगों की लाइन रहती है। ये दिल्ली का दिल्ली में आपको देखने को मिल जाएगा। हमको यहाँ से बचना है। यदि हम यहाँ से आबादी का प्रेशर कम करके और हम रोजगार छोटे शहरों में दें जहाँ से ये लोग आए हैं, दिल्ली का प्रेशर कम हो जाएगा, दिल्ली को आप बचा सकते हो। नहीं तो ये जो डिजास्टर होगा ये इंटरनल डिजास्टर है। मैंने पिछले वीडियो में बताया है कि world war three को लेके मैंने दिल्ली का जो एक खांचा खींचा था उसकी चर्चा मैंने आपसे की थी, और मुझे बहुत से मेल आए हैं और जो भारत के अच्छे स्कॉलर्स हैं, एस्ट्रोलॉजर्स हैं, भारत ही नहीं विश्व के जो astrology में काम कर रहे हैं, उन्होंने मेरी बात को माना है कि आगे चल के प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो मैंने जैसे बोला राहु को हम कैसे पॉजिटिव बनाएं। अक्सर मैं लोगों को बताता हूं कि राहु की अच्छी रेमेडीज़ क्या होती है। तो राहु की अच्छी रेमेडीज़ होती है सफाई। हम लोग घर को साफ रखते हैं लेकिन घर के बाहर साफ नहीं रखते। घर के बाहर आप देखिए गंदगी रहेगी, और उसके लिए हम खुद जिम्मेदार हैं, क्योंकि हमारा जो आम नागरिक है, जो देशवासी है, उसको मुझे लगता है कि सफाई पसंद ही नहीं है। यदि सफाई पसंद होती तो आज हमारा शहर इतना गंदा नहीं होता। तो राहु की सबसे अच्छी रेमेडीज़ है कि आप घर के साथ साथ अपनी गलियों को, अपने इलाके को साफ रखें। और राहु का जो का जो स्थान होता है घर में, वो होता है टॉयलेट्स। हम टॉयलेट को साफ रखें।
यदि कोई बल्ब फ्यूज हो जाता है तो हम उसको तुरंत बदल दें। ये बेसिक चीज़ें होती हैं। सफाई रखें, खुद भी साफ रखें। तो यदि आपने अपने घर को साफ रख लिया तो आप घर के बाहर निकलिए कि घर के बाहर हमारा कैसा है, साफ़ है कि नहीं है, हमारी नालियाँ हैं साफ़ हैं कि नहीं है। इसके बाद हम अगले स्टेप में हम जब जाएंगे तो हम देखते हैं हमारी सीवर लाइन, दिल्ली की सीवर लाइन चौक पड़ी हुई है। हमें सरकार के ऊपर प्रेशर बनाना चाहिए कि जब आप इतने हमसे टैक्स ले रहे हो तो हमारी सीवर लाइन क्यों चोक हो रही है। और इसके बाद हम देखेंगे कि आगे चल के वो जो वेस्ट निकल रहा है उसका उसका ट्रीटमेंट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, वो डिस्चार्ज कहाँ हो रहा है, क्या वो नदी में जा रहा है। तो हमको यहाँ पे प्रेशर बना के एक ट्रीटमेंट प्लांट की बात करना है। मेरे ख्याल से दिल्ली में दो तीन ट्रीटमेंट प्लांट्स हैं, लेकिन आबादी को देखते हुए बहुत कम है। तो हमको वो देखना है कि क्या वहाँ पे काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है। आगे चल के जब नदी को देखें तो न, जब नदी को जाके देखेंगे तो आपको खुद शर्मिंदगी महसूस होगी कि नदी तो वहाँ है ही नहीं है, वो तो नाला है, साबुन का झाग है। जो आप वो देखेंगे तो आपको लगेगा कि हमको इसको दुरुस्त करना चाहिए। तो जब हम अपने घर से निकलेंगे और नदी तक को साफ कर देंगे तो मैं समझता हूँ कि राहु का ये एक बहुत अच्छा उपाय होगा और इससे हमारा शहर और और दिल्ली के आसपास का इलाका साफ होगा। जो स्थिति दिल्ली की है उसमें दिल्ली में आगे चल के कम से कम सौ अस्पताल और बनाने पड़ेंगे, क्योंकि लोगों को cancer, kidney failure, liver failure, इस सब की बीमारी होगी और इस सब के जिम्मेदार जो होंगे हम लोग खुद होंगे। सरकार के बस का नहीं है। सरकार तो टैक्स लेके और टैक्स लेके उसके पास और भी खर्चे होते हैं, लेकिन यदि जनता खड़ी होगी उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। एक बात मैं और कहना चाहता हूँ कि जो लोग बाहर से आके यहाँ पे काम करते हैं दिल्ली में, उनका कोई इंटरेस्ट नहीं रहेगा, क्योंकि यदि कोई बिहार से आ रहा है, यू पी से आ रहा है, तो उसको अपने घर की चिंता रहेगी। उसको तो यहाँ से रोजी रोटी कमा के धन कमाना है, उसको यहाँ से सफाई से कोई मतलब नहीं रहेगा। जो दिल्ली वासी हैं, जो दिल्ली में पीढ़ी दर पीढ़ी रहते हुए आ रहे हैं, जो पुश्तैनी निवासी हैं, उनको ये कदम उठाना पड़ेगा। जब तक वो ये कदम नहीं उठाएंगे, आप ही मान के चलिए दिल्ली की स्थिति बहुत ख़राब होगी। और यही एक उपाय है, पहला उपाय ये है राहु को पॉजिटिव करने के लिए, उससे अच्छे रिजल्ट लाने के लिए कि हम सफाई पे जाएं, और जब हम सफाई पे जाएंगे तो हमको पॉजिटिव रिजल्ट आएंगे। ये सफाई आप इसको मान लीजिए कि जो वैकुलर पोल्यूशन है हमारा, जो गाड़ियाँ उस उसमें भी ये चीज़ लागू होती है। तो आगे चल के हमको ये भी ध्यान देना है दिल्ली को बचाने के लिए कि कैसे हम यहाँ के पेड़ों को बचाएं, क्योंकि सनातन में पेड़ों को देवता माना गया है और आजकल हम वृक्षों की कोई तब ध्यान नहीं देते हैं। तो हमको सनातन परंपरा को अपना के और दिल्ली को एक हरा भरा करना चाहिए। हालांकि फॉरेस्ट वहाँ बहुत है, लेकिन फिर भी आगे यदि आपको एक अच्छा जीवन जीना है तो हरियाली की तरफ भी ध्यान देना पड़ेगा। ये राहु का एक बेस्ट उपाय है, दिल्ली को आप इससे बचा सकते हैं। कुछ दिनों पहले मैं एक वीडियो देख रहा था, आजकल मंगल पे बहुत रिसर्च चल रहा है कि क्या मंगल में कभी जीवन था, अलग अलग कहानियाँ निकल के आ रही है। लेकिन जब मैं अपने साइंटिस्ट दोस्तों से बात करता हूँ तो मुझे इस बात में कोई शक नहीं कि वहाँ पे जीवन था और वहाँ पे जीवन ख़त्म हुआ है और ख़त्म हुआ है आपस में लड़के। बहुत सी स्टोरीज़ हैं और जब आप उन स्टोरीज़ पे जाएंगे तो कहीं ना कहीं जब भी कहीं धुआं होता है तो नीचे चिंगारी होती है। तो कभी एक सभ्यता थी वहाँ पे और वो सभ्यता ख़त्म हुई। मैं नहीं चाहता कि हमारे अर्थ का ये हाल हो। दिल्ली तो हमारी कंट्री की राजधानी है, लेकिन मैं पूरे विश्व की बात करता हूँ कि आगे चल के ये स्थितियाँ आएंगी। लेकिन इसके बावजूद भी एक भारतीय होने के नाते एक होता है कि भाई अपने देश को बचाया जाए, अपने लोगों को बचाया जाए। तो मेरे फॉलोअर्स चाहते हैं दिल्ली, तो दिल्ली को बचाने का सबसे अच्छी रेमेडी है कि दिल्ली से पॉपुलेशन का लोड कम किया जाए और उसके लिए रोजगार के साधन बाहर लाए जाएं। आप देखिए, प्रधानमंत्री ने एक स्कीम चलाई सफाई को लेके, टॉयलेट्स को लेके। क्या वो हम लोग उतने सक्सेस हो पाए, ये हम लोग को देखना चाहिए पूरे देश में और दिल्ली में ख़ास तौर से। मैं देखता हूँ कि काफ़ी टॉयलेट्स बने हैं, लेकिन आबादी के हिसाब से उतने नहीं हैं। दो हज़ार तेईस में जब चंद्रमा की महादशा में शुक्र का अंतर आएगा तो यहाँ से मैं समझता हूँ कि कुछ न कुछ अभियान शुरू होगा दो हज़ार तेईस से। और दो हज़ार तेईस के बाद जब दो हज़ार पच्चीस से मंगल की महादशा स्टार्ट होगी, ये मंगल की महादशा देखिए, इस कुंडली के लिए मंगल की महादशा बहुत अच्छी नहीं है और मंगल के बाद भी राहु की महादशा, यदि खुदा न खास्ता हम लोग बच गए, सरवाइव कर गए दो हज़ार तीस के बाद, तो मैं समझता हूँ एक एक फिर दिल्ली को उजड़ने के बाद बसने वाली बात होगी। लेकिन इस पर चर्चा कभी बाद में करेंगे। अभी यही कि इसको हम आबादी के प्रेशर को कम करके हम इसको एक अच्छी दिल्ली बना सकते हैं। जिस दिल्ली के बारे में मैंने सुना है बुजुर्गों से, वो दिल्ली हम वापस ला सकते हैं। मैं ऐसी उम्मीद करता हूँ। मेरे ख्याल से मेरे फॉलोअर समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाहता हूँ कि कैसे हम दिल्ली को बचाएं। लेकिन मेरा जो फोकस है दो हज़ार तीस है और मैं दो हज़ार तीस पे फोकस किया हुआ हूँ कि कैसे हम वहाँ पे बचें। और जो नई राजधानी की मैं बात करता हूँ, प्रेडिक्शन यदि मेरी गलत हो जाती है तो मुझे कोई दुख नहीं होगा। मैं चाहता हूँ कि एक आम आदमी और हम लोग सब सुरक्षित रहें। नमस्कार।